नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 9 अप्रैल 2022 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। अब सॉरी दोस्तों, बहुत रात में आपको एडिटोरियल मिला है, कभी-कभी डिले हो जाता है, लेकिन देखिए अगर आपको एडिटोरियल नहीं मिला है दिन में, या फिर करंट अफेयर्स कभी-कभार होता है, महीने में एक बार या दो बार, कि कभी-कभी चीजें लेट हो जाती है, तो आप ऐसा मत समझिएगा कि एडिटोरियल करंट अफेयर्स आएगा नहीं। अनटिल अनलेस मैंने डिक्लेयर ना किया हो अपने कम्युनिटी पोस्ट में या फिर टेलीग्राम ग्रुप में या फिर वीडियो बना के कि मैं नहीं डालूंगा वीडियो, तब तक आप समझिए कि वीडियो आएगी, भले ही थोड़ी लेट आए। तो आप अपनी बाकी पढ़ाई तब तक कंप्लीट कर सकते हो, वीडियो जरूर आएगी, ठीक है ना। मैं भले ही एक दिन लेट ना रहा हूं, लेकिन किसी भी दिन का एडिटोरियल मैं छोड़ूंगा नहीं। मेरी कोशिश रहती है कि सुबह 10-11 बजे तक एडिटोरियल करंट अफेयर्स मिल जाए, जो कि नॉर्मल अगर कोर्स में मैं डाल देता हूँ, कभी-कभी लेट हो जाता है, तो प्लीज बियर विद it. चलिए, चार आर्टिकल्स हैं आज, सैटरडे का दिन है। Closing the gaps in criminal justice, ये आर्टिकल जबरदस्त है। कुछ बहुत अच्छे व्यू पॉइंट्स यहाँ पे बताए गए हैं। आर के विज साहब, जो कि former special director general of police रह चुके हैं छत्तीसगढ़ के, इन्होंने कुछ बहुत स्पेसिफिक बातें बताई हैं। देखिए, जब Criminal Justice की बात होती है ना, खासकर जब क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन की बात होती है और क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन की बात होती है। अब आप बोलोगे सर इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन इसमें क्या फर्क है? तो क्या है, क्राइम हुआ, अब पुलिस वाले क्राइम के फैक्ट्स को इकट्ठा कर रहे हैं, जाके जांच पड़ताल कर रहे हैं, क्राइम सीन पे जाके ओवरऑल फॉरेंसिक करवा रहे हैं, तो इसको आप बोलते हो इन्वेस्टिगेशन, पता करना कि भाई क्राइम किसने किया है। दूसरा होता है प्रोसिक्यूशन, कोर्ट ऑफ लॉ में जाके, कोर्ट में जाके उस क्राइम को प्रूव करना, ये होता है प्रोसिक्यूशन। तो इन्वेस्टिगेशन कैसे करना है, प्रोसिक्यूशन कैसे करना है, इस रिस्पेक्ट में सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइंस के हिसाब से लेटेस्ट क्या हो रहा है, इसके बारे में एक बड़ा अच्छा व्यू पॉइंट दिया हुआ इस आर्टिकल में, इसको देखेंगे। बहुत ही अच्छा आप कह सकते हो आर्टिकल है, काफी कुछ ग्राउंड लेवल पे जो होता है उसके बारे में आपको पता चलेगा। फिर next, the UGC needs to get the credits right. Basically university grants commission में अभी देखिए क्या है कि ये जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है इसके अंदर दो तीन चीजें आ रही है। एक तो है सीबीसीएस, जिसको आप बोलते हो चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम, एक है एलओसीएफ, जिसको आप बोलते हो learning outcome based curriculum framework. अब ये जो नई एजुकेशन पॉलिसी है उसके अंदर लेटेस्ट ड्राफ्ट डॉक्यूमेंट रिलीज किया गया जिसका नाम है national higher education qualification framework, NHEQF। तो ये जो NHEQF का डॉक्यूमेंट है, इस डॉक्यूमेंट के अंदर किस प्रकार से बच्चों को पढ़ाया जाएगा, कितने उनको क्रेडिट सिक्योर करने हैं पास होने के लिए, इस क्रेडिट के आधार पर टीचर्स को कितने घंटे पढ़ाना पड़ेगा, इसके बारे में एक व्यू पॉइंट दिया हुआ और उस व्यू पॉइंट के हिसाब से दिखाया जा रहा है कि टीचर्स के ऊपर लोड बढ़ने वाला है। यूके और यूएसए में टीचर्स को जितना पढ़ाना पड़ता है उससे ज्यादा इंडिया में पढ़ाना पड़ सकता है, जो कि उनकी प्रोडक्टिविटी को अफेक्ट करेगा, रिसर्च को अफेक्ट करेगा, एफिशिएंसी को अफेक्ट करेगा। कैसे करेगा इसको यहाँ पे देखेंगे। तो ये दो आज बड़े ही यूनिक आर्टिकल है। फिर एक आर्टिकल है रशिया को लेके कि पुतिन को वॉर बंद करना चाहिए, और एक आर्टिकल है पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने जो इमरान खान के डिसीजन को हटाया है। तो ये दो तो बर्निंग लाइव टॉपिक है, इनमें कुछ बहुत एक्स्ट्रा नहीं जानने को मिलेगा, लेकिन पहले Criminal Justice और यूजीसी, ये दो आर्टिकल्स आपको काफी कुछ अलग बताने वाले हैं आज की डेट में।
चलिए शुरुआत करते हैं closing the gaps in criminal justice से। आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे दिया हुआ है। टेलीग्राम ग्रुप पे आपको लेक्चर्स की पीडीएफ वगैरह मिल जाएंगी। If possible for you friends click the join button, आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है। चलिए, क्या है कि पिछले साल सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया एक क्रिमिनल अपील सुन रहा था और उस समय पे सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो कॉग्निजेंस लेते हुए, अब आप बोलोगे किस चीज का सुओ मोटो कॉग्निजेंस लेते हुए, तो जब Criminal Justice किया जाता है, जब इन्वेस्टिगेशन होता है, प्रोसिक्यूशन होता है, जज सजा सुनाता है कि हाँ भाई he is responsible for this this crime, हम इसको इतने साल की सजा देते हैं, टेन इयर्स ऑफ इम्प्रिजनमेंट, इस प्रकार की सजा सुनाई जाती है, उसके अगेंस्ट अपील जाएगी सुप्रीम कोर्ट में। अब सुप्रीम कोर्ट ने यहां पे यह बोला कि भाई क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन और ओवरऑल क्रिमिनल जो ये जो आप कह लो, जो भी एक्सरसाइज हुई, क्रिमिनल जो जस्टिस हुआ, इसमें कुछ इनएडिक्वेसीज है। इनएडिक्वेसीज को रिजॉल्व करने के लिए यहां पे सुप्रीम कोर्ट ने कुछ गाइडलाइंस इशू की। ओके, तो इस पूरे के पूरे गाइडलाइंस को नाम क्या दिया गया, in R E to issue certain guidelines regarding inadequacies and deficiencies in criminal trials versus state of Andhra Pradesh 2021। तो इस पर्टिकुलर आप कह लो हेडिंग के अंदर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कुछ गाइडलाइंस दी गई। इन गाइडलाइंस में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला कि पुलिस जहां जहां पे भी इन्वेस्टिगेशन कर रही है वहां का साइट प्लान प्रिपेयर करेगी। अब आप बोलोगे ये साइट प्लान क्या होता है, तो एक क्राइम सीन है, एक कमरे के अंदर मान लो एक लाश पड़ी हुई है, खून के स्टेन्स इधर उधर हैं, कुछ मर्डर वेपन पड़ा हुआ है, इस तरह की चीजें हैं, तो वो पूरा का पूरा जो क्राइम सीन है ना उसका एक साइट बना देना। ठीक है, वो साइट बहुत तरीके से बनाई जा सकती है, एक पेपर पे स्केच के थ्रू बनाई जा सकती, फोटोज लेके उसको रियलिस्टिक लाइव बनाया जा सकता है। इसको आप बोलते हो site plan, proper site plan. अभी साइट प्लान बनाने को लेकर काफी रिकमेंडेशन है, यहाँ पे इसको आगे देखेंगे। फिर inquest report, inquest report basically एक रिपोर्ट होती है जिससे पता चलता है कि एक्चुअली में मृत्यु किस वजह से हुई, बॉडी पे क्या क्या स्केचेस थे, मतलब बॉडी के स्केचेस बनाना, ओके, और ये बॉडी के स्केचेस पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी आएंगे। और इन सब चीजों के लिए एक स्टैंडर्डाइज आप कह लो गाइडलाइन यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला डिवाइस करने को। फिर सुप्रीम कोर्ट ने बोला फोटोग्राफ्स, वीडियोग्राफ्स ये भी पोस्टमार्टम के चाहिए, ठीक है। ये सब चीजों के बारे में यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने गाइडलाइंस तय की। हाई कोर्ट को और राज्य की सरकारों को सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप draft rules of criminal practice 2021 release करिए। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट ने यहाँ पे सॉरी हाई कोर्ट और अलग-अलग राज्य की सरकारों ने यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस को माना भी। बहुत सारी राज्य की सरकारों ने अपने मैनुअल्स को बदला, पुलिस मैनुअल्स को वहां बदला गया, Criminal Justice सिस्टम में हल्के फुल्के अमेंडमेंट्स किए गए। गुवाहाटी हाई कोर्ट ने तो एक एसेंशियल नोटिफिकेशन निकाला और जितने भी चेंजेस सुप्रीम कोर्ट ने बोले थे जनवरी 2022 तक उन्होंने इंप्लीमेंट कर दिए। आप बोलोगे चेंजेस कैसे, तो जब भी कहीं क्राइम हुआ है तो क्राइम की रिपोर्टिंग कैसे करनी है, उसका साइट प्लान कैसे बनाना है, ओवरऑल ये जो सारी की सारी डिटेल्स हैं यहाँ पे, इस पे एक प्रॉपर गाइडलाइन, एक standard operating procedure supreme court ने डिवाइस किया और सबने उस प्रोसीजर को ऑलमोस्ट यहाँ पे मान लिया।
अब ये जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं preparing a site sketch. Site sketch मतलब जहाँ पे क्राइम हुआ है उसके आप स्केच को कैसे तैयार करोगे। तो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड ये बोलता है कि एक पुलिस स्टेशन का अगर ऑफिसर इंचार्ज है, अगर उसको इंफॉर्मेशन मिलती है कि भाई कहीं दूसरी जगह पे क्राइम हुआ है, तो ऑब्वियसली बात है वो ऑन स्पॉट विजिट करेगा, वहाँ पे जाके फैक्ट्स और सर्कमस्टांसेस को इन्वेस्टिगेट करेगा और उसके बाद वहाँ पे एक साइट स्केच बनाएगा। उस साइट स्केच में सब कुछ साफ-साफ तरीके से लिखा होगा कि भाई उस पर्टिकुलर साइट पे क्या हुआ है। ओके, और ये जो साइट प्लान यहाँ पे इस पर्टिकुलर इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जो कि पुलिस का इंस्पेक्टर है, या फिर छोटे थाने में सब इंस्पेक्टर हो सकता है, या फिर कोई बहुत बड़ा केस है तो वहाँ पे असिस्टेंट कमिश्नर ऑफ पुलिस, या फिर आप कह लो कि डेप्यूटी कमिश्नर ऑफ पुलिस, कोई भी हो सकता है यहाँ पे। ओके, तो इस तरीके के ऑफिसर्स जब जाएँगे तो वहाँ पे ओवरऑल साइट प्लान डिवाइस करेंगे। साइट प्लान को एक स्केल पे डिवाइस किया जाएगा और ओवरऑल स्केल एक ड्राफ्ट्समैन को रिक्रूट किया जा सकता है। ये जो ड्राफ्टमैन है ये आप कह लो पुलिस की परमानेंट सर्विस के अंदर भी हो सकता है, या फिर स्टेट गवर्नमेंट द्वारा अप्रूव बाहर के भी किसी ड्राफ्टमैन को बुलाया जा सकता है। हालाँकि अब ऐसा बताया जा रहा है कि धीरे-धीरे करके अलग-अलग राज्य की सरकारें अपनी पुलिस में स्पेसिफिक ड्राफ्टमैन की भर्ती कर रहे हैं। तो कहीं पे क्राइम हुआ है तो उस क्राइम में पुलिस के साथ इन्वेस्टिगेशन के समय पे ड्राफ्ट्समैन भी जाएगा और उस क्राइम की पूरी ड्राफ्ट को, पूरे प्रॉपर साइट प्लान को वो वहाँ पे स्केच के थ्रू बना लेगा और उसको रिकॉर्ड्स में अपडेट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे साइट प्लान बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अच्छा, क्या साइट प्लान को एक एविडेंस की तरह, अ, एक्सेप्ट किया जा सकता है? तो भाई सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे साफ-साफ बोला है कि देखो, जब भी उस पर्टिकुलर क्रिमिनल केस की इंक्वायरी होगी तो अगर एविडेंस के लिए विटनेसेस आके सामने, देखो किसी भी क्राइम में अलग-अलग प्रकार के विटनेस हो सकते हैं, तो वो विटनेस सामने आके जब भी गवाही वगैरह देंगे तो अगर उन विटनेस के स्टेटमेंट्स के साथ ओवरऑल जो कुछ भी इन्वेस्टिगेशन के दौरान फैक्ट्स निकल के आ रहे हैं उसके साथ अगर साइट प्लान मैच कर रहा है तो वो कोर्ट उस साइट प्लान को एक एविडेंस की तरह इस्तेमाल कर सकता है, अपने जजमेंट में कोर्ट कर सकता है। लेकिन सिर्फ इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटी ने, पुलिस ऑफिसर ने वो साइट प्लान बनाया है, इसके बेसिस पे आप उसको एविडेंस की तरह इस्तेमाल करो, ये नहीं चल पाएगा। क्योंकि अक्सर कर पुलिस वालों के ऊपर ये इल्जाम लगाया जाता है कि भाई ये करप्शन करके overall facts of a case को बदल देते हैं, चीजों की डेफिनेशन को बदल देते हैं। तो ये सब चीजें ना हो, एक पुलिस वाले को एक लिमिट से ज्यादा ताकत ना मिले, तो सिर्फ इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ने यहाँ पे साइट प्लान बना दिया, इस बेसिस पे उसको एविडेंस नहीं माना जाएगा। जो अलग-अलग विटनेसेस आके गवाही दे रहे हैं, अगर उसके स्टेटमेंट से कोरोबरेट हो रहा है वो साइट प्लान, तो उसको एज एविडेंस कोर्ट मान सकता है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे बोला है। फिर यहाँ पे बोला गया भाई कि जो मेडिको लीगल सर्टिफिकेट होता है, जो पोस्टमार्टम रिपोर्ट होती है, वो प्रिंटेड फॉर्मेट में होनी चाहिए। ओवरऑल इस स्केच में इस पर्टिकुलर पोस्टमार्टम रिपोर्ट और लीगल मेडिकल सर्टिफिकेट को भी लगाना है। अब सबसे खास बात यहाँ पे यह है कि जब एक पर्सन सस्पिशियस सर्कमस्टांसेस में मरा है, उसकी नेचुरल डेथ नहीं हुई है, अननेचुरल डेथ हुई है, तो ऐसे केसेस में आपको एक इंक्वेस्ट रिपोर्ट बनानी है। अब इंक्वेस्ट रिपोर्ट देखो, कहीं पे भी अगर कोई मरा है और क्राइम सीन के आसपास है तो इंक्वेस्ट रिपोर्ट तो बनेगी। इंक्वेस्ट रिपोर्ट होती किस लिए? इंक्वेस्ट रिपोर्ट इसलिए होती कि भाई एक्चुअली में एक इंसान की मृत्यु क्यों हुई, ठीक है ना भाई। तो वाई अ पर्सन डाइड, ये बेसिकली एसरटेन करती है इंक्वेस्ट रिपोर्ट। तो ascertain whether a person has died under suspicious circumstances और डाइड अननेचुरल। तो क्यों मरा है? सस्पिशियस सर्कमस्टांसेस मतलब अननेचुरल डेथ मरा है, इंजुरीज की वजह से मरा है, एपरेंट कॉज ऑफ डेथ क्या है, ये बताता है आपका इंक्वेस्ट रिपोर्ट। और इंक्वेस्ट रिपोर्ट भी यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट होती है। हालाँकि मैं आपको फिर से बता दूँ, इंक्वेस्ट रिपोर्ट के को एक एविडेंस की तरह एडमिट नहीं किया जा सकता, ठीक है ना। क्रिमिनल केस रजिस्टर है, उसकी इन्वेस्टिगेशन हो रही है, लेकिन आप इंक्वेस्ट रिपोर्ट को एविडेंस की तरह इस्तेमाल नहीं कर सकते, क्योंकि इंक्वेस्ट रिपोर्ट भी पुलिस वाला ही तैयार करता है और ओवरऑल पुलिस वालों के हाथ में बहुत ज्यादा ताकत ना रहे, इसलिए इंक्वेस्ट रिपोर्ट को एविडेंस की तरह एडमिट नहीं किया जाता। लेकिन नो डाउट इन्वेस्ट ये इन्वेस्टिगेशन के समय पे ये इंक्वेस्ट रिपोर्ट एक मेजर रोल प्ले करती है। इन्वेस्टिगेशन के समय पे जो छोटे-छोटे फैक्ट्स आपके सामने उठ के आएँगे, उनको वेरीफाई करने के लिए, उनको टेस्टिफाई करने के लिए, उनको कोरोबरेट करने के लिए इंक्वेस्ट रिपोर्ट की मदद हमें लगेगी, ठीक है। तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई गई हैं। और इसके लिए और भी बहुत सारे मतलब सिमिलर मतलब अलग-अलग सर्कमस्टांसेस में अगर आप केसेस देखो तो जो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन है इंडिया का, इसने भी बहुत सारी गाइडलाइंस दे रखी हैं। पुलिस कस्टडी के अंदर किसी इंडिविजुअल की अगर मृत्यु हो जाती है तो उस केस में भी इंक्वेस्ट रिपोर्ट लिखी जाएगी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट वगैरह लिखी जाएगी, इनसे ओवरऑल चीजों को स्टैंडर्डाइज करवाया जाएगा। साइट प्लान वगैरह यहाँ पे तो खैर नहीं आएगा, लेकिन हाँ इंक्वेस्ट रिपोर्ट जो पुलिस वाला लिख रहा है और उसके साथ साथ डॉक्टर जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट दे रहा है, इनको यहाँ पे वेरीफाई कराया जाएगा, टेस्टिफाई किया जाएगा कि कहीं भाई जो पुलिस कस्टडी में डेथ हुई है वहाँ पे पुलिस के गंदे एक्शंस की वजह से तो नहीं हुई है। यहाँ पे मजिस्ट्रेट और इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर जैसे अगर डेथ होती है किसी इंडिविजुअल की, अगर पुलिस कस्टडी में वो है तो वहाँ पे सारी इंफॉर्मेशन इकट्ठी वगैरह की जाएगी। जो हॉस्पिटल वाले हैं वो लोग आएँगे, फोटोग्राफी करेंगे, वीडियोग्राफी करेंगे, पोस्टमार्टम करेंगे, इसके बेसिस पे जो भी रिपोर्ट्स आई हैं उनको प्रॉपर तरीके से कोरिलेट करके चीजें टेस्टिफाई की जाएँगी कि वहाँ पे एक्चुअली में हुआ क्या। फिर भाई जब सुप्रीम कोर्ट ने people union for civil liberty versus state of Maharashtra 2014, इसमें यह बोला कि मान लो एक्सचेंज ऑफ फायर हो रहा है, पुलिस सामने है और आगे कुछ क्रिमिनल्स है, दोनों एक दूसरे के ऊपर गोली चला रहे हैं, वहाँ पे अगर किसी की मृत्यु होती है तो उस केस में भी हॉस्पिटल के लोगों को बुलाया जाएगा, उनसे वीडियोग्राफी कराई जाएगी, फोटोग्राफी कराई जाएगी, बाद में यहाँ पे पोस्टमार्टम होगा, जो इंक्वेस्ट रिपोर्ट पुलिस ने लिखी है उसको भी देखा जाएगा और सबको बैठा के सामंजस्य समीकरण फैला के यहाँ पे पता करने की कोशिश की जाएगी कि जो भी फैक्ट सबमिट किए जा रहे हैं वो सही है या गलत है, ठीक है। अब इस केस में अगर आप देखो तो किसी क्राइम सीन पे प्रॉपर तरीके से फोटो बनाना और वीडियो बनाना ये बहुत जरूरी हो जाता है। और इसलिए देखोगे कि जो सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है 2018 में, Shafi Mohammad versus state of Himachal Pradesh, इसमें भी यह बताया गया कि भाई पुलिस स्टेशन में अपने ट्रेंड फोटोग्राफर्स होने चाहिए। ये ट्रेंड फोटोग्राफर किसी भी क्राइम की इन्वेस्टिगेशन से पहले प्रॉपर तरीके से फोटो खींच लेंगे। तो किसी भी क्राइम सीन पे आप पहुंचे तो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर का पार्ट होगा कि सबसे पहले जो वहां पे क्राइम सीन है उसकी प्रॉपर तरीके से फोटो खींच लो, उसकी वीडियो बना लो। तो एक बार फोटो खींच गई, वीडियो बन गई और वो पुलिस के पोर्टल पे अपलोड हो गई, तो उसके बाद आप फिर उस एविडेंस को टेम्पर नहीं कर सकते। जब तक चीजें मैनुअल थी तब तक एविडेंस टेम्पर हो रहा था, एक बार फोटो खींच के अपलोड होगी तो फिर क्या टेम्परिंग करोगे। और यहाँ पे जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर होगा वो इस प्रकार की फोटोग्राफ्स को, वीडियोग्राफ्स को ओरिजिनल फॉर्मेट में प्रिजर्व करेगा और प्रिजर्व करने के बाद सेक्शन 65 बी में ओवरऑल यहाँ पे एक सर्टिफिकेट लेगा कि ये बताएगा कि हाँ भाई इन फोटोज का, इन वीडियोस का एक इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड बन चुका है अंडर इंडियन एविडेंस एक्ट 1872। तो फोटोग्राफी हुई, वीडियोग्राफी हुई, उसके बेसिस पे जो कुछ भी इकट्ठा हुआ उसको प्रॉपर तरीके से ऑनलाइन फॉर्मेट में स्टोर कर लिया गया और बाद में उसको टेम्पर नहीं किया जा सकता। जिस फॉर्मेट में वो स्टोर किया गया उसी फॉर्मेट वो वहां पे रहेगा। ठीक है, टेम्परिंग ऑफ एविडेंस यहां पे कम हो जाएगा और जब टेम्परिंग ऑफ एविडेंस कम हो जाएगा तब ऑटोमेटिकली आप कह सकते हो कि चीजें में जो घोल झोल झपाटे होते थे, घपले होते थे, वो कम हो जाएंगे। तो दो कैटेगरी ऑफ पीपल, एक तो पुलिस स्टेशन में पुलिस के खुद के फोटोग्राफर्स होना जो फोटो खींच सके, वीडियो बना सके, दूसरे खुद के ड्राफ्ट्समैन होना। ड्राफ्ट्समैन मतलब कि कहीं पे अगर क्रिमिनल क्राइम हुआ है तो वहां पे साइट प्लान कन्वर्ट बनाना, और साइट प्लान को आपको बिल्कुल ऑन स्केल बनाना पड़ेगा। तो एक प्रॉपर इंडिविजुअल जिसको ड्राफ्ट करने की, स्केच बनाने की बड़ी अच्छी प्रैक्टिस है, इस प्रकार के इंडिविजुअल्स को यहां पे हायर किया जाता है। हायर किया जा रहा है धीरे धीरे करके देश के अलग अलग हिस्सों में। फिर देखिए क्या लिखा है, Supreme Court has further directed the state government shall appoint advocates other than public prosecutors to advise the investigating officer. आप समझो, जब पुलिस एक केस बना रहा है दोस्तों, समझिए किसी एक इंडिविजुअल के ऊपर इल्जाम लगा मर्डर का, पुलिस ने यहां पे केस बनाया। अब जब केस कोर्ट में पहुंचेगा तो वो इंडिविजुअल अपना वकील नियुक्त करेगा और पुलिस जिसने चार्जशीट फाइल की है जो कि सरकार को रिप्रेजेंट कर रही, सरकार अपना वकील नियुक्त करेगा। तो यहां पे जो सरकारी वकील होगा ना, जो पुलिस वालों की तरफ से वहां पे डिपार्टमेंट में फाइट कर रहा होगा, उसको आप बोलते हो पब्लिक प्रोसिक्यूटर। अब प्रॉब्लम अब तक क्या होती थी कि इन्वेस्टिगेशन के समय पे जब कोई एडवोकेट इन्वेस्टिगेशन के टाइम पे पुलिस को मदद कर रहा होता था, अगर वही पब्लिक प्रोसिक्यूटर है तो कुछ प्रॉब्लम्स है। सुप्रीम कोर्ट का बोलना है कि भाई इन्वेस्टिगेशन के समय पे क्या होता है कि जब केस कॉन्स्टिट्यूट करना होता है तो रेलेवेंट सेक्शंस आपको ढूंढने पड़ते हैं इंडियन पीनल कोड के, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के। तो क्या करती है पुलिस की कभी-कभी जो एक्सपर्ट लॉयर्स होते हैं उनसे बात करती है, और ये लॉयर अक्सर कर पब्लिक प्रोसिक्यूटर होते हैं कि जब पुलिस चार्जशीट फाइल कर लेगी तो इन्हीं पब्लिक प्रोसिक्यूटर को पुलिस के बिहाफ पे जाके कोर्ट में केस लड़ना है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि भाई इन्वेस्टिगेशन के समय पे आप पब्लिक प्रोसिक्यूटर से बात नहीं करोगे। इन्वेस्टिगेशन के समय पे अगर आपको लीगल एलिमेंट्स में किसी एडवोकेट की मदद चाहिए तो वो एडवोकेट पब्लिक प्रोसिक्यूटर से अलग होना चाहिए। मतलब यहां पे सुप्रीम कोर्ट का क्या पॉइंट है कि आप इन्वेस्टिगेशन और प्रोसिक्यूशन इन दोनों को इंटरमिक्स मत करो।
इन्वेस्टिगेशन सिर्फ पुलिस का काम है और यहाँ पे पुलिस के काम में दखलंदाजी नहीं होनी चाहिए। और अगर पब्लिक प्रोसिक्यूटर आके पुलिस को बताने लगता है कि चार्जशीट में ये वाला सेक्शन डालो, ये वाला सेक्शन डालो, और वही पब्लिक प्रोसिक्यूटर बाद में जाके कोर्ट में केस लड़ेगा, तो चीजों को काफी हद तक चेंज किया जा सकता है, ओवरऑल इन्वेस्टिगेशन के डायरेक्शन को बदला जा सकता है। तो इन्वेस्टिगेशन करते वक्त अगर पुलिस वालों को लीगल हेल्प की जरूरत है तो अलग कैटेगरी ऑफ एडवोकेट्स को हायर करो। और एक बार चार्जशीट फाइल हो गई उसके बाद पब्लिक प्रोसिक्यूटर प्ले में आएगा। मतलब public prosecutor chargesheet file होने से पहले पुलिस वालों के साथ टच में किसी केस को लेके नहीं आएगा। ये पॉइंट यहाँ पे स्पेसिफिकली सुप्रीम कोर्ट ने बोला है, सेपरेटिंग इन्वेस्टिगेशन एंड प्रोसिक्यूशन। और ये बात अगर आप देखो तो state of Gujarat versus Kishan Bhai 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, while taking of note of many lapses investigation directed that on completion of investigation in a criminal case the prosecuting agency should apply its independent mind and require all shortcomings to be rectified if necessary by requiring further investigation. मतलब क्या है कि भैया अगर केस आप कॉन्स्टिट्यूट कर रहे हो, इन्वेस्टिगेट कर रहे हो, तो इन्वेस्टिगेट भाई आप अपने इंडिपेंडेंट माइंड से करो, और इन्वेस्टिगेशन होने के बाद जब प्रोसिक्यूशन का काम आएगा तो वो बिल्कुल अलग इंडिपेंडेंट माइंड से होना चाहिए। उन दोनों को इंटरमिक्स मत करो। जब दोनों को इंटरमिक्स करोगे ना तो फिर आप एक ही स्टेप की तरफ चलोगे, या तो क्रिमिनल को छोड़ रहे होगे या उसको पकड़ रहे होगे। लेकिन पुलिस इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेशन करेगा, प्रोसिक्यूशन इंडिपेंडेंट तरीके से प्रोसिक्यूशन करेगा, तो जो दोनों के लूप होल्स हैं वो सामने निकल के आ सकते हैं और जो Criminal Justice होगा वो ज्यादा इफेक्टिव होगा। ये सब बातें यहाँ पे बताई जा रही हैं भाई। ठीक है, अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। I hope आपको इस आर्टिकल में मजा आया हो दोस्तों। मुझे तो ये आर्टिकल काफी अच्छा लगा आर के विज साहब का, इसलिए मैंने थोड़ा डिटेल में आपके साथ डिस्कस किया। Next, the full impact of Imran Khan actions will only be known after next election. देखिए क्या है भाई कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने इफेक्टिवली ये रूलिंग दी कि भैया जो पाकिस्तान की जो आप कह लो पॉलिटिक्स रही है कि डेप्यूटी स्पीकर ने जो संडे को किया वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल था, इलीगल था, नो कॉन्फिडेंस मोशन को एक्सेप्ट ना करना, रिजेक्ट करवा देना, ये डेप्यूटी स्पीकर को नहीं करना चाहिए। इमरान खान ने यहाँ पे पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट किया है। अब कौन से सेक्शन को वायलेट किया है, इन सब चीजों में आपको जाने की जरूरत नहीं है, वो इतना इंपॉर्टेंट है भी नहीं। ठीक है, हमें समझना यहाँ पे क्या है, हमें समझना यह है कि एक बार ये नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो जाता है फिर क्या होगा। देखिए अभी जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूं ना, अभी भी प्रॉपर तरीके से पाकिस्तान में ये न्यूज निकल के नहीं आई है कि ट्रस्ट मोशन पास हो गया, मतलब नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो गया। हालाँकि अभी कुछ मीडिया आउटलेट्स हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल न्यूज 18 करके एक मीडिया आउटलेट है, वो कह रहा है कि नो कॉन्फिडेंस मोशन इमरान खान के अगेंस्ट पास हो गया है, बट अलग-अलग न्यूज आउटलेट से क्लियर न्यूज निकल के नहीं आ रही, सुबह तक क्लियर हो जाएगा। ठीक है ना। पाकिस्तान में जो इमरान खान है वो आखिरी दम तक फाइट कर रहे हैं। ओवरऑल उन्होंने कैबिनेट मीटिंग बुलाई, कैबिनेट मीटिंग में डिस्कशन कर रहे हैं। अब सबको लग रहा है कि यार इनके खिलाफ तो नो कॉन्फिडेंस मोशन पास होने वाला है, तो ये कैबिनेट मीटिंग का है बुला रहे हैं। मतलब इमरान खान यहाँ पे हारने को तैयार नहीं है। जो कुछ भी इमरान खान ने किया भाई, ओवरऑल सरकार को यहाँ पे गिरवा दिया, जिसको असॉल्ट ऑन डेमोक्रेसी बोला गया। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट ने जो ओवरऑल पाकिस्तान की नेशनल असेंबली को रीस्टोर किया है ना, इसके अगेंस्ट रिव्यू पिटीशन डालने की भी सोच रहे हैं इमरान खान और उनके जो कैबिनेट कलीग्स हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर। हालाँकि एक बार यहाँ पे सरकार गिर जाती है, जो कि ज्यादातर चांसेस गिर जाएगी। इस आर्टिकल में लिखा हुआ कि मान लो सरकार नहीं गिरती है, इमरान खान प्रधानमंत्री बने रहते हैं तो हाउस एडजर्न कर लिया जाएगा। लेकिन अगर इमरान खान प्रधानमंत्री नहीं बनते, उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो जाता है, जो कि पास हो जाएगा इस बात के पूरे चांसेस है, तो ऐसे केसेस में शहबाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर बनाने के बाद आप एडजॉर्न करो। अब इस पूरे प्रोसेस में इमरान खान ने ओवरऑल पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को नुकसान पहुँचाया, अपोजिशन से तो पंगा मोला, ये साथ साथ आर्मी के साथ भी पंगा मोल लिया है। अब इस सब चीजों के होने के बाद अगर मान लो कल की डेट में Imran Khan no confidence motion हार जाते हैं, ओवरऑल वो प्रधानमंत्री की कुर्सी पे नहीं बने रहते हैं, तो उसके बाद उनके साथ किस प्रकार का व्यवहार होगा, क्या उनको पकड़ के जेल में डाला जाएगा, क्या उनके ऊपर इल्जाम लगाए जाएँगे, कैसे पॉलिटिकल थ्रिलर एंड होगा, इस बात की ज्यादा देखो अभी के लिए जानकारी है नहीं। उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर अब तक पाकिस्तान का कोई भी प्रधानमंत्री नहीं है जिसने पूरा टर्म कंप्लीट किया हो। इस बात में कोई दो राय नहीं है कि सुबह तक हमको ये न्यूज निकल के आए कि भाई पाकिस्तान की सरकार गिर गई है, इमरान खान की, शहबाज शरीफ प्रधानमंत्री बन गए हैं और इमरान खान को यहाँ पे अरेस्ट कर लिया गया है। कुछ भी हो सकता है, वो कल सुबह तक चीजें क्लियर होंगी। नेक्स्ट भाई message for Russia, Putin should take note of the views of global community and end the war. देखिए यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल ने ओवरऑल एक वोट लिया और यहाँ पे हरा दिया गया किसको, हरा क्या दिया गया, रशिया को बोला गया कि तुम United Nations human rights council में निकल जाओ, रशिया ने खुद ही छोड़ दिया। रशिया को लगा कि यार हम निकाल ही दी जाएँगे तो निकल जाओ यहाँ से। रूल 86 और rule 87 of the United Nations General Assembly, ये मैंने आपको समझाया था। ओवरऑल जो ह्यूमन राइट्स काउंसिल बना है यूनाइटेड नेशंस का, इसको बनाने के लिए जो रेजोल्यूशन है वो रेजोल्यूशन नंबर क्या है नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ, मैंने स्पेसिफिक वीडियो में आपको बताया था। 93 वोट्स रशिया को हटाने के लिए और 24 वोट रशिया को ना हटाने के लिए ओवरऑल यहाँ पे पड़े थे और ओवरऑल टू थर्ड मेजॉरिटी हो गई थी, क्योंकि एब्सटेंशन 58 को यहाँ पे काउंट नहीं किया गया under rule 86 of the UNGA assembly. बहरहाल इस्तानबुल टॉक्स के बाद यहाँ पे रशियन ट्रूप्स विड्रॉ कर गए बूचा से। हालाँकि बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि ऐसा नहीं कि रशियंस इसलिए विड्रॉ कर गए क्योंकि कोई टॉक हुई है, बहुत सी वजह यह भी है कि यूक्रेन का असॉल्ट हो रहा है और रशिया इस समय पे इस बात पे इंटरेस्टेड है कि जो ईस्टर्न डोमिनियंस और सदर्न डोमिनियंस यूक्रेन के उन्होंने कब्जा लिए हैं, इसके ऊपर अपना कब्जा बनाए रखें। अब बूचा में सच में कितने लोगों को मारा रशिया ने, इसके लिए एक इंडिपेंडेंट यूएन मॉनिटर्ड प्रोब होनी चाहिए, वो होगी भी आगे। लेकिन जो office of the high commissioner for human rights है वो ये बोल रहा है कि यूक्रेन में लगभग 1611 सिविलियंस मर चुके हैं और 2227 लोग गंभीर रूप से घायल हैं।
और कहीं ना कहीं इस चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी जाती है रशिया के ऊपर, उसको यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए। ये जो स्पेशल मिलिट्री ऑपरेशन के नाम पे डीमिलिटराइजेशन और डी नाजिफिकेशन कर रहे हैं यूक्रेन का, ये सही नहीं है। मॉस्को के ऑब्जेक्टिव्स की बात की जाए, देखिए बात यह है कि जब मॉस्को घुसा, उनका जो भी ऑब्जेक्टिव रहा हो, पूरे कीव के ऊपर कब्जा करना है, यूक्रेन के ऊपर कब्जा करना है, फ्रेंडली सरकार इंस्टॉल करनी है, जो भी हो, यूक्रेन का रेजिस्टेंस बड़ा खतरनाक रहा है। रशिया ने इस प्रकार के रेजिस्टेंस की उम्मीद नहीं की थी। अब अगर ये यूक्रेन है, इधर क्रीमियन पेनिनसुला को मत गिरो, क्रीमियन पेनिनसुला तो 2014 से रशिया के पास है। साउदर्न पार्ट, ईस्टर्न पार्ट और नॉर्दर्न पार्ट, इसमें से बहुत से इलाके रशिया ने कब्जा है। नॉर्दर्न पार्ट में रशिया इंटरेस्टेड नहीं है, ईस्टर्न पार्ट और सदर्न पार्ट में जो इलाके यूक्रेन के कब्जाए हैं रशिया में, उसमें रशिया इंटरेस्टेड है। रशिया काफी कुछ हो चुका है, इंटरनेशनल सैंक्शंस के ऊपर लग चुके हैं, तो जितने इलाके रशिया ने यहाँ पे कब्जा लिए हैं, रशिया जल्दी वहाँ से वापस निकलने वाला नहीं है। और यूक्रेन की हालत भी बहुत खराब है, भले ही यूक्रेन के पास पीछे से सप्लाईज आ रही है वेपन्स वगैरह की, बट ओवरऑल कोई ग्राउंड लेवल पे इनसे लड़ने के लिए नहीं आया। तो मॉस्को ने जो ईस्टर्न यूक्रेन और सदर्न यूक्रेन पे टेरिटरीज कब्जाई हैं, वो वापस मिलेंगी यहाँ पे यूक्रेन को, इसकी कोई गारंटी नहीं है। हालाँकि जो भी प्रपोजल्स वगैरह, जो भी बातचीत हुई इस्तानबुल में, इसमें कुछ ऐसा बोला गया कि ज़ेलेंस्की ने बोला ठीक है हम न्यूट्रलिटी कर लेंगे अडॉप्ट, हम नहीं जाएँगे वेस्टर्न लॉट की तरफ, हम नाटो ज्वाइन नहीं करेंगे। क्रीमिया के ऊपर 15 साल तक कंसल्टेशन चलेगा, जो कि 2014 में रशिया कब्जा चुका है। डोनेट्स्क और लुहांस्क रिपब्लिक के स्टेटस के लेके बैठ के पुतिन और ज़ेलेंस्की एक दूसरे के साथ बात करेंगे। इन सब बातों के बाद भी बोला गया कि रशियंस कुछ हद तक नॉर्थ से बाहर निकल रहे हैं, लेकिन वो ईस्टर्न और सदर्न इलाके से बाहर निकलेंगे ज्यादा पता है नहीं। सिविलियन किलिंग्स के ऊपर जो भी इन्वेस्टिगेशन होगी आगे आने वाले समय में पता चलेगी। हॉस्टिलिटीज बहुत बढ़ रही हैं, रशिया के ऊपर तगड़े सैंक्शंस लग रहे हैं और एक लिमिट के बाद रशिया भी यहाँ पे रुकने वाला नहीं है। तो डिप्लोमेसी के पाथ पे जितना जल्दी चल लो उतना बढ़िया है। अब बोलने को तो सारे ही एक्सपर्ट ये बोल रहे हैं, बट रशिया यूक्रेन चले तो बात है ना, अभी तो ऐसे कोई भी हालात नहीं दिख रहे। फिर आगे आज का आखिरी article, to begin with the UGC needs to get the credits right. यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, देखिए अगर आप देखो तो आज की डेट में हमारे सामने एक ऐसा पढ़ाई का तरीका निकल के आ रहा है न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर, जो कहीं ना कहीं बच्चों को सही राह में लेके जा रहा है। ये जो 4 ईयर का अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम चलता था, इसमें अब चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम लाया जा रहा है, learning outcome based curriculum framework लाया जा रहा है। ये लिखा हुआ है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन की latest new higher education qualification framework document में। तो अब तक क्या था कि जैसे मैंने मान लो पावर इंजीनियरिंग की है गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी में, तो पावर इंजीनियरिंग में मुझे कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं, तो अब के हिसाब में जो बीटेक करने जाते हो या फिर आप कॉमर्स वगैरह करने जाते हो तो आप मिक्स ले सकते हो। तो हो सकता है मैं पावर इंजीनियरिंग के कुछ सब्जेक्ट्स ले लूं, कुछ मैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स ले लूं, कुछ मैं आईटी इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट्स ले लूं, इस प्रकार का एक मिक्स ले लूं मैं, और उस मिक्स में मैं अपना एक credit score डेवलप करूं।
तो इस प्रकार की कुछ पॉलिसी यहाँ पे बनाई जा रही है NHEQF के through, national higher education qualification framework के थ्रू। मैं इसको NHEQF बोलूँगा, इस आर्टिकल में ये आगे आएगा। तो इससे क्या होगा कि जो पहले BA, BTech, BCom type के वही सेम ढांचे के कोर्स चलते थे, जिसको कोर्स के एंड में आपको एक डिग्री दे दी जाती थी और उस डिग्री का ज्यादा कुछ मतलब होता नहीं था, वो अब यहाँ नहीं होगा। आपकी चॉइस के हिसाब से आप चीजें पढ़ सकते हो और उसके हिसाब से आपको क्रेडिट दे दिए जाएँगे इन न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अंदर। अच्छी बात है भाई, यहाँ पे बच्चों को काफी कुछ अलग सीखने को मिल सकता है। वो चार साल के कोर्स को एक बार दो साल में कंप्लीट किया, फिर अगले बार तीन साल का गैप लेके फिर से दो साल में कंप्लीट किया। इस प्रकार की बहुत सी चॉइसेस खुलती हैं हमारे स्टूडेंट्स के सामने। और NHEQF बहुत हद तक क्लैरिटी लाने की कोशिश कर रहा है कि कैसे चार साल का डिग्री कोर्स आप कर सकते हो, कैसे अलग-अलग क्रेडिट्स आप पा सकते हो। लेकिन यहाँ पे कुछ इश्यूज है। क्या इश्यूज है? सीबीसीएस और LOCF, CBCS है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम और LOCF है लर्निंग आउटकम बेस्ड करिकुलम। इन दोनों में ही भाई credit score किस प्रकार से बनाया जाएगा इसके ऊपर एम्फेसिस नहीं है। अब मान लो कि किसी एक स्टूडेंट को छह क्रेडिट कोर्सेज पूरे करने हैं, तो इंडिया के अंदर एक क्रेडिट को एक घंटे की पढ़ाई समझा जाता है। तो एक छोटे से चैप्टर को मान लो यहाँ पे आपने credit score मान लिया और उसको समझने के लिए छह से सात घंटे का लेक्चर हुआ, तो 20 बच्चों को पढ़ाने के लिए एक फैकल्टी मेंबर को एक हफ्ते में सात से आठ घंटे के लेक्चर्स लेने पड़ सकते हैं। अब 20 बच्चों को मान लो एक फैकल्टी ने सात से आठ घंटे पढ़ाए एक हफ्ते में, अभी इन्हीं 20 बच्चों का असेसमेंट करना है और इनको लेक्चर पढ़ाने के लिए जो दुगना टाइम देना है तैयारी के लिए वो भी करना है। तो कुल मिला के ओवरऑल यहाँ पे जो टीचर का टाइम लग सकता है, सिर्फ पढ़ाने का टाइम सात से आठ घंटे है पर वीक, इस सात से आठ घंटे की पढ़ाने के लिए कम से कम पंद्रह से बीस घंटे की तैयारी करनी पड़ेगी। तो कितना हो गया, बत्तीस से अट्ठाईस घंटे। उसके बाद असेसमेंट करना पड़ेगा, हो सकता है उसमें आठ दस घंटा चला जाए, तो पैंतालीस से पचास घंटे तक का टाइम यूज हो सकता है एक टीचर का। सैटरडे संडे ऑफ है तो अगर पाँच दिन में पैंतालीस घंटे देखोगे तो भाई दिन में नौ घंटा हो गया। मतलब टीचर के ऊपर यहाँ पे अच्छा खासा प्रेशर आ रहा है। और समझिए यूनिवर्सिटीज के टीचर को सिर्फ पढ़ाना नहीं होता है, एक यूनिवर्सिटी के टीचर की एफिशिएंसी इस बेसिस पे भी एसेस की जाती है कि उसने रिसर्च में कितना टाइम दिया, चीजों को समझाने में, समझने में, उसके अंदर इनोवेशन ढूँढने में उसने कितना समय लगाया। इसके लिए अगर आप इंडिया के टीचर को बाहर के टीचरों से कंपेयर करो, मान लो आप यूके के टीचर से कंपेयर करो, यूएस के टीचर से कंपेयर करो, तो यूके और यूएस की टीचर्स को ऑन एन एवरेज एक हफ्ते में दो से तीन घंटे की क्लास लेनी पड़ती है। तो अगर वो दो से तीन घंटे की जब क्लासेस लेते हैं ना, तो असेसमेंट में और ओवरऑल ग्रेडिंग वगैरह देने में और उसकी बैक एंड की तैयारी करने के बाद भी उनके पास रिसर्च के लिए बहुत समय बच जाता है। और इंडिया के अंदर अगर एक टीचर सात से आठ घंटे की क्लास लेगा तो वैसे ही उसके नौ घंटे दिन का काम हो जाएगा, और हो सकता है आगे आने वाले समय में एक टीचर से सोलह घंटे में हफ्ते की क्लास ले ली जाए। तो ऐसे केसेस में वो टीचर क्लास तो ले लेगा, बट उसके क्लास में वो क्वालिटी नहीं रहेगी और उस टीचर के पास रिसर्च के लिए अलग से ज्यादा टाइम नहीं बचेगा। ये प्रॉब्लम है जिसको अभी के लिए न्यू एजुकेशन पॉलिसी और इस NHEQF document में कवर नहीं किया गया है। तो हमें यहाँ पे ओवरऑल यूके और यूएस की यूनिवर्सिटी से समझने की जरूरत है। रिसर्च इंटेंसिव यूनिवर्सिटी, ये कंसेप्ट यूएस के अंदर फला फूला है, इसलिए यूएस के कॉलेजेस आज की डेट में इतने एफिशिएंट है पढ़ाई के मामले में। ये चीज इंडिया के अंदर भी लानी पड़ेगी। फिर इंडिया के रिस्पेक्ट में यहाँ पे कुछ और आप कह लो सजेशंस दी जा रही हैं। जैसे फॉर एग्जांपल इंडिया में जो पढ़ने वाला लॉट है वो बहुत बड़ा है, तो एक टीचर अगर यहाँ पे 20 बच्चों को पढ़ा रहा है तो ओवरऑल पूरे देश की जनता को पढ़ाने के लिए हो सकता है हमें बहुत सारे टीचर्स हायर करने पड़े, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज बनानी पड़े, जो कि हम टेक्निकली फीजिबल नहीं है हम इतनी बना सकें। तो बेटर यह है कि क्रिएटिव सॉल्यूशंस को डिप्लॉय किया जाए। Technology aider aided last large classrooms हो, तो एक एजुकेटरी कोर्स में अगर मान लो एक टीचर पढ़ा रहा है तो एजुकेशन में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करोगे तो वही 20 बच्चे 200 हो जाएंगे, 300 हो जाएंगे। एक टीचर बहुत ज्यादा अमाउंट ऑफ बच्चों को पढ़ा सकता है, तो उतने ही फैकल्टी टाइम और एफर्ट में ज्यादा बच्चों को पढ़ाया जा सकता है। और उनके रिजल्ट्स को एसेस करने के लिए आप कह लो थोड़ा एक्स्ट्रा रिक्रूटमेंट की जा सकती है, ठीक है ना, कॉपी वगैरह चेक करने के लिए, असेसमेंट करने के लिए कुछ सेपरेट टीचर्स को हायर किया जा सकता है। इन टीचर्स के पास जब एक्सपीरियंस हो जाएगा तो वो टीचिंग फील्ड में घुस जाएंगे। तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी में बच्चों को तो यहाँ पे काफी लेवरेज दी जा रही है कि आप क्रेडिट बेस्ड पे पढ़ाई कर सकते हो, आप एक साल दो साल का कोर्स करने के बाद बीच में गैप लेके तीसरा चौथा साल कंप्लीट कर सकते हो, अपने क्रेडिट को अपने हिसाब से अरेंज कर सकते हो, अलग-अलग सब्जेक्ट्स के कुछ सब्जेक्ट्स उठा के पढ़ सकते हो। लेकिन जो पढ़ाने वाला टीचर है उसके ऊपर कितना लोड आएगा, उसको रिसर्च और डेवलपमेंट में कितना समय मिलेगा, उसको क्या-क्या यहाँ पे ओवरऑल फाइनेंशियल और मॉनेटरी बेनिफिट्स मिलेंगे, उसके क्वालिटी रिस्पेक्ट में क्या होगा, ये सब चीजों के बारे में न्यू एजुकेशन पॉलिसी और इस N E N H E Q F national higher education qualification framework में चीजें बहुत ज्यादा क्लियर तरीके से नहीं लिखी हैं। इसको यहाँ पे क्लियर करने की जरूरत है, चूंकि हमारी फैकल्टीज इस पूरे के पूरे प्रोग्राम का बेस है। तो I hope कुछ ना कुछ आपको यहाँ पे सीखने को मिला हो friends. Thank you for watching. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ लेक्चर को शेयर करना, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लो, if possible please click the join button. Have a great day, good bye.